अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बना रही थी आपके साथ बहुत मज़ेदार चटपटी सी aloo baingan recipe. बहुत आसान है इसको बनाना और बनती इतनी मज़ेदार है कि आपने एक बार ये recipe ट्राई करी ना तो आप दोबारा इसको ज़रूर ट्राई करेंगे, क्योंकि हर वक्त चिकन या गोश्त तो खाने में दिल नहीं करता है, कुछ हल्का खाने का भी दिल करता है लेकिन मज़ेदार सा। तो ये वही recipe है, आप इसको ट्राई कीजिए, मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है। और पसंद आती है तो इसका फ़ीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा और चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। तो यहाँ मैंने पतीली में सरसों का तेल डाल दिया था, आप नॉर्मल रिफाइंड ऑयल में भी इसको बना सकते हैं। तो सरसों का तेल था तो पहले मैंने इसको खूब अच्छे से गर्म कर लिया। जब धुआं निकलने लगा तो मैंने गैस को फ़िलहाल अभी बंद कर दिया था ताकि थोड़ा सा टेम्परेचर कम हो जाए। और उसके बाद मैंने दोबारा से गैस ऑन कर लिए हल्की आंच पे और इसमें मैंने डाल दिए आलू। कि मैंने तीन आलू लिए थे और इसको मैंने मीडियम साइज़ में कट कर लिया है। तो छोटे या बड़े जैसे भी आप आलू को कट करना चाहते हैं, आपकी family में जैसे पसंद है आप उस हिसाब से जो है ना आप आलू को कट कर लीजिए। और आलू को ना मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको हम फ्राई कर लेंगे। इतना फ्राई करेंगे कि हल्की सी ऊपर ब्राउन सी कोटिंग सी आ जाए और इस तरीके से ना आलू का फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है तलने से। तो ये हल्के से ब्राउन हो चुके हैं आलू, तो इसको मैं निकाल के एक प्लेट में अलग रख लूँगी। और सेम बचे हुए तेल में मैं इसमें डाल रही हूँ baingan। Baingan को जो मैंने काटा था ना तो मैंने आधे baingan का छिलका उतार दिया था और आधे का मैंने छिलका रखा है। और ये वज़न मैं आपको बताऊँ तो तकरीबन 350 ग्राम्स के करीब baingan थे। और इसको जो है ना अब हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पे थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, इसको सुनहरा कर लेना है। तो इस तरीके से baingan और आलू का फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है जब आप इसको तल के इस्तेमाल करते हैं ग्रेवी में फिर। और baingan पे भी ना अच्छा सा कलर आ गया और तकरीबन मैंने इसको सात से आठ मिनट के लिए फ्राई किया था। तो इसको भी निकाल के एक प्लेट में आलू के साथ ही रख लेंगे। और अब इसमें तेल बिल्कुल ख़त्म हो गया है तो मैं थोड़ा सा तेल इसमें और डाल रही हूँ। तो तकरीबन मैंने ये तीन टेबल स्पून के करीब तेल और डाल दिया था। अब इसमें डाला है मैंने आधा चम्मच ज़ीरा और ज़ीरा अच्छे से सुनहरा हो गया ना, उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है प्याज। एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने चॉप कर लिया था, जिस तरीके से ऑमलेट के लिए हम लोग चॉप करते हैं प्याज को। और प्याज को जो है ना आपने हल्का सुनहरा कर लेना है पहले। तो फ्लेम को जो है ना मैंने मीडियम रखा है और जब ये हल्का सा सुनहरा हो गया देखिए इस तरीके से, फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ Lassan Adrak paste. एक टीस्पून के करीब मैंने इसमें डाल दिया था और इसको जो है ना तकरीबन थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। बस हल्का सा रंग चेंज हो जाए Lassan Adrak का और प्याज का थोड़ा सा और सुनहरा हो जाए। देखिए इस तरीके से प्याज भी अच्छा सा सुनहरा रंग आ गया है और Lassan Adrak भी भुन गया है। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ tomato। दो tomato को मैंने ग्राइंड कर लिया था, बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं है, हल्का सा चंकी है। और आप चाहें तो चॉप करके भी डाल सकते हैं, मगर उसमें थोड़ा सा कुकिंग टाइम बढ़ जाता है। इस तरीके से ग्राइंड करके डालेंगे तो ये जल्दी भुन जाएगा। साथ में सूखे मसाले डाल देंगे, Namak है, Dhaniya powder, Haldi powder, Zeera powder और Laal mirch का पाउडर डाला है मैंने। मिर्च जो है और Namak अपनी टेस्ट के हिसाब से आप एडजस्ट कीजिएगा। अब इन सारे मसालों को tomato के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको भून लेंगे। इतना भूनेंगे कि तेल जो है ना सेपरेट हो जाए, सारा मसाले का जो पानी है ना tomato वगैरह का वो सारा खुशक हो जाना चाहिए। तो इसको मैं ढक के भून रही हूँ मीडियम फ्लेम पे तकरीबन छः से सात मिनट के लिए।
और आप ये देखें अच्छे से टमाटर भुन चुका है, आप देख सकते हैं तेल सेपरेट हो गया है। बीच में मैंने एक बार चम्मच चला भी दिया था ताकि मसाला ना इवनली भुन जाए और कहीं से लगे भी नहीं, क्योंकि अगर हल्का सा ही मसाला लग जाता है ना तो उसमें से जलने की स्मेल आने लगती है तो फ्लेवर ख़राब हो जाता है। फिर मैंने इसमें दो टेबलस्पून भर के दही डाल दिया था और दही डाल के आप अच्छे से इसको टमाटर की ग्रेवी के साथ मिक्स करें और दही से भी जो पानी निकलेगा ना उसको भी हमने भून लेना है। जितना भी पानी होगा एक्स्ट्रा वो सारा खुशक हो जाना चाहिए। उसी से ना मसाला बहुत अच्छे से भुनता है, क्योंकि सब्जियों में बहुत ज़्यादा फ्लेवर अपना नहीं होता है, मसाले का ही फ्लेवर हमें निकालना होता है। तो जितना अच्छा मसाला भुनेगा उतनी ही मज़ेदार सब्ज़ी बन के तैयार होगी। तो देखिए आप कितना खूबसूरत मसाला बन के तैयार हो चुका है, दानेदार सा बन गया है और बहुत अच्छे से खुशक हो चुका है, तेल भी सेपरेट हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च। मैंने ये हरी मिर्च को ना ये तीखी वाली ज़्यादा थी तो मैंने स्लाइस करके ना बीज निकाल दिए इसके। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्च डालिएगा। हरी मिर्च को भी हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। आलू डालने से पहले क्योंकि मसाला बहुत ज़्यादा थिक है तो इसमें पानी डाल देंगे, तकरीबन थ्री फोर्थ कप के करीब डालिएगा, या इतना पानी डालने कि आलू अच्छे से गल जाएं। बहुत ज़्यादा हमने शोरबा तो रखना नहीं होता है सब्ज़ी के अंदर। हल्के हाथ से मैंने सब कुछ मिक्स कर लिया है और फिर इसमें मैंने आलू और बैंगन जो फ्राई करके रखे थे वो डाल दिए हैं। हल्के आंच से अब आप सारी चीज़ों को मिक्स कर लें और फ्लेम को लो कर दीजिएगा। हल्की आंच पे अब सब्ज़ी को हमने गलाना है, आलू को सॉफ्ट करना है और जो है ना इसको ढक देंगे। तकरीबन दस से बारह मिनट लगेंगे, आलू और बैंगन अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे इतनी देर में। और ये देखें लटपटे से बैंगन आलू बन के तैयार हो रहे हैं, कितनी अच्छी इसकी ग्रेवी लग रही है, बहुत ही मज़ेदार। तो इसमें खुशबू के लिए मैं डाल रही हूँ वन फोर टीस्पून के करीब गरम मसाला पाउडर और एक टीस्पून मैंने इसमें चाट मसाला पाउडर डाला है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और एक टीस्पून के करीब ही मैंने इसमें कसूरी मेथी डाल दी है। और साथ में सब्जियों की जान जो होती है वो होता है हरा धनिया, वो भी मैंने डाल दिया। तो जितना आपको पसंद है हरा धनिया उस हिसाब से डाल लीजिएगा। और हल्की आंच से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। बैंगन जो है ना मैंने कोई अलग से मैश नहीं करे हैं, वो खुद ही गलते गलते जो है ना मैश हो गए हैं। जिसके साथ छिलका लगा होता है वो पीस थोड़ा सा साबुत रहता है और जो और जो छिलका उतर जाता है वो थोड़ा सा मशी हो जाता है। अच्छा, मैंने टेस्ट किया, मुझे थोड़ा सा चाट मसाला कम लगा है तो मैंने एक टीस्पून चाट मसाला और डाल दिया था। तो बिल्कुल आपकी टेस्ट के हिसाब से जैसा आपको पसंद है उस हिसाब से आप चाट मसाला डालिएगा, नहीं तो आप खटाई का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये गर्मा गर्म मज़ेदार से बैंगन आलू आप इंजॉय करें पराठों के साथ, हाथ की रोटी के साथ और वाइट राइस के साथ या ज़ीरा राइस के साथ ही बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। तो recipe ट्राई कीजिए, बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। तो मिलते हैं एक और मज़ेदार से नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।